हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका स्वागत करती हूं Babli kitchen में।
तो फ्रेंड्स, देख के कोई कह सकता है कि इस सुंदर से मिठाई को हमने घर में बनाया है बहुत आसान तरीके से और सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स के साथ। इसका टेक्सचर देखिए, बहुत ही सॉफ्ट, स्मूथ और बहुत ही टेस्टी बना है। तो फेस्टिवल में आप इसको घर में आसानी से बना सकते हैं और बाहर के मिलावट से आप बच सकते हैं। और इसको बनाइए, रिश्तेदारों को दीजिए, फ्रेंड्स को दीजिए गिफ्ट में। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये टेस्टी मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन रखा है, लेकिन फ्लेम अभी भी ऑफ है। और हम लेंगे एक कप चीनी और वेट में 250 ग्राम है। आप कोई भी एक बर्तन सेट कर लीजिए, कोई बाउल या फिर कप, और उसी से सारी चीज़ों का मेज़रमेंट करेंगे तो मिठाई परफेक्ट बनेगा। और उसी कप से एक कप में यहाँ पे मैंने दूध लिया है और ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है, उबला हुआ, उबाल के ठंडा कर लिया था दूध को। एक कप के बाद टू टेबल स्पून मैं और डाल रही हूँ दूध। और कोई भी दूध आप ले सकते हैं, पैकेट वाला हो, आपके घर में जो भी आता है दूध। और हम चीनी के साथ दूध को मिक्स करेंगे। इसके बाद हम लेंगे मिल्क पाउडर। तो तीन कप मैंने मिल्क पाउडर लिया है और एक ही बर्तन से सारी चीज़ों का मेज़रमेंट करना है और थोड़ा-थोड़ा डालते हुए हमें इसको मिलाना है दूध के साथ। तो विस्कर से या फिर स्पैचुला से आप इसको ऐसे मिलाते जाइए और थोड़ा-थोड़ा डालते जाइए। और फ्रेंड्स, मिल्क पाउडर बहुत आसानी से आजकल मिल जाता है, किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। मार्केट में बहुत ईज़िली ये अवेलेबल है या फिर ऑनलाइन भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप थोड़ा-थोड़ा डाल के मिलाते जाइए। तो इससे हम इंस्टेंट मावा भी बनाते हैं और मेरे चैनल पे पहले से भी है इंस्टेंट मावा की रेसिपी, मैं उसका लिंक नीचे दे दूँगी। तो आप आराम से कोई भी मिठाई बना सकते हैं इसका मावा तैयार करके। तो देखिए ये थिक होते जा रहा है और स्पैचुला से इस तरीके से सारा लम्स हम हटाते हुए इसको मिक्स करेंगे। और फ्लेम अभी भी ऑफ है, इस बात का ध्यान रखना है। जब पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा तब फ्लेम ऑन करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है, बिल्कुल भी लम्स नहीं दिख रहा है। यहाँ पे हम अब फ्लेम को ऑन करेंगे और फ्लेम लो रखेंगे और लो फ्लेम पे ही हमें इसको पकाना है। तो अब यहाँ पे हम डालेंगे देसी घी टू टेबल स्पून। इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा खोए का और स्वाद भी बढ़ जाएगा। और इसके साथ हम डालेंगे इसमें desiccated coconut four tablespoon. Friends, इससे मिठाई का स्वाद बहुत ही लाजवाब हो जाएगा और ये ऑप्शनल है, लेकिन आप डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास ये नारियल का बुरादा नहीं है तो सूखा नारियल का गोला जो आता है उसको भी छील लीजिए और छोटे-छोटे टुकड़े में काट के मिक्सी में पीस लीजिए, तो घर में ही आपका नारियल का बुरादा तैयार हो जाएगा।
तो इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम लो ही रखा है मैंने। लो फ्लेम पे हम इसको चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे तो ये थिक होना शुरू हो जाएगा और लम्स भी नहीं आना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखना है। तो पहले दो मिनट हो गया है। दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये और भी ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में आ गया है, क्योंकि जो हमने चीनी डाला था चीनी मेल्ट हो गया है और चीनी मेल्ट होने के साथ ही और भी ज़्यादा ये लिक्विड ही हो गया है। तो ऐसे ही पकाते जाएंगे और मैं दिखा रही हूँ आपको टेक्सचर आप बदलता हुआ देख सकते हैं, धीरे धीरे ये थिक होता जाएगा। तो खोए के टेक्सचर में आ जाए, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए, तब तक हमें इसको पकाना है। तो फ्रेंड्स ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो जैसे जैसे पकाएंगे ये थिक होगा। अभी पाँच मिनट हो गया है और पाँच मिनट होने के साथ ही साथ ये जो नीचे पैन छोड़ने लगा है। तो ये मावा के लिए जो टेक्सचर है एकदम परफेक्ट है। हम कोई भी मिठाई बनाने के लिए जब मावा बनाते हैं तो हमें ऐसा ही टेक्सचर चाहिए। तो अब हम इसका दो पार्ट कर लेंगे, क्योंकि हमें आधा पार्ट का स्टफिंग बनाना है और आधा पार्ट का अलग रखना रखना है। तो इस तरीके से देखिए, जब अच्छी तरह से ये पैन को छोड़ने लगे तो इसको हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये ठंडा होके और भी ज़्यादा थिक होगा पूरी तरह से जब ठंडा हो जाएगा। तो आधा पार्ट को हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं और फ्लेम को यहाँ पे मैंने लो ही रखा है कि नीचे से लगे ना। तो इसको हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए और जो पैन में है इसको हम थोड़ा सा और पकाएंगे। तो लो फ्लेम पे ही हमें इसको थोड़ा सा स्पैचुला से मैश करते हुए चलाना है, क्योंकि हमें इसका डो की तरह बनाना है। खोए में जो रवा होता है उसको हम मिटा देंगे, एकदम सॉफ्ट स्मूथ डो की तरह ये हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैं चला रही हूँ मैश करते हुए, ऐसे ही हमें कुछ देर तक और इसको पका लेना है। फ्लेम को लो ही रखेंगे। और फ्रेंड्स चार मिनट और हो चुके हैं। तो आधा पार्ट मैंने जब निकाल लिया उसके बाद इसको चार मिनट तक और पका लिया है, तो ये और भी ज़्यादा थिक होने लगा है। और जब आप इसको ऐसे स्पैचुला से मोड़ेंगे तो ये डो की तरह इकट्ठा होने लगेगा, जैसे कि हम रोटी बनाने के लिए डो लगाते हैं वैसा इसका टेक्सचर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं वैसा ही हो रहा है, एकदम अच्छे से फोल्ड हो जा रहा है। तो चार पाँच मिनट मैंने इसको पकाया है आधा पार्ट निकालने के बाद। तो अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे, लेकिन पैन हमारा गर्म है तो थोड़ी देर तक इसको ऐसे चलाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स हमने जो ये मावा निकाल के रखा है आधा स्टफिंग के लिए, तो हम इसका स्टफिंग बना लेते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर। चार से पाँच इलायची का पाउडर मैंने डाला इसमें।
और हम डालेंगे इसमें पिस्ता। वन टेबल स्पून पिस्ता मैं डाल रही हूँ। अपने पसंद का आप कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें कट करके डाल सकते हैं। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें नारियल का बुरादा। तो नारियल का बुरादा जो है इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस मिठाई में। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर डालें इसको। तो कंसिस्टेंसी के हिसाब से हमें इसमें ये ऐड करना है। और मार्केट वाला लुक लाने के लिए इसमें हम थोड़ा सा ऐड करेंगे ऑरेंज फूड कलर, जो कि पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन आप अगर डालेंगे तो फेस्टिवल सीजन में एकदम मार्केट वाला मिठाई घर में आसानी से बन जाएगा। और इसको हम मिला लेंगे। तो अभी हमारा ये मावा जो है गरम है, इसमें हमने चीनी भी डाला था इसलिए थोड़ा सा गीला है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी भी ये गीला लग रहा है, तो थोड़ा सा इसमें हम डेसिकेटेड कोकोनट और ऐड करेंगे, इससे तो स्वाद भी बढ़ेगा और ये थिक भी हो जाएगा थोड़ा। तो दो चम्मच मैंने और ऐड किया और इसको फ़ैन के नीचे रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो आगे का प्रोसेस करेंगे। इसके बाद मिठाई का शेप देने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक बटर पेपर, जिसको कि हम पहले ग्रीस कर लेंगे। तो आप चाहें तो इसके जगह पे सिल्वर फॉयल या फिर कोई नॉर्मल प्लास्टिक भी जो घर में है वो ले सकते हैं। और थोड़ा सा देसी घी लगा के ग्रीस कर लेंगे कि इसमें डो चिपके ना। और इसके बाद हम अपना ये कलरफुल स्टफिंग वाला डो जो है इस पे डालेंगे और घी लगा के ही डालेंगे फ्रेंड्स कि चिपके ना, क्योंकि इसमें हमने चीनी डाला हुआ है तो थोड़ा सा तो स्टिकी होगा ही ये। और उसके बाद स्पैचुला से हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे थोड़ी देर ठंडा करने के लिए, क्योंकि अभी भी ये गर्म है, हाथ से हम टच नहीं करेंगे। और स्पैचुला से ऐसे करेंगे तो ये ठंडा भी हो जाएगा और स्मूथ भी हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैं इसको फोल्ड करके ठंडा कर रही हूँ। और जैसे ही ठंडा हो जाएगा हम इसको हाथों से सेप देंगे। तो अब ये ठंडा हो गया है जितना कि हम हाथ से टच कर सकते हैं। तो हाथ में थोड़ा सा घी लगा के हाथ को ग्रीस कर लें और इसके बाद फिर हम इसको ऐसे हाथ से उठाएंगे और इसका बॉल की तरह बन, बन जा रहा है अभी। तो फ्रेंड्स अब ये कंट्रोल में आ जा रहा है, तो इसका हम अब शेप दे सकते हैं। तो ऐसे आप पहले इसको प्लेन कर लें और इसके बाद आपको जैसा भी शेप पसंद है, तो मैं Roll mithai बना रही हूँ तो हम यहाँ पे इसको ऐसे लंबा सा फैलाएंगे। तो आप चाहें तो अपने पसंद से ऐसे राउंड शेप में बना सकते हैं या फिर स्क्वायर बना सकते हैं, जैसा मिठाई आप बनाना पसंद करें। तो मैं थोड़ा सा स्क्वायर बना रही हूँ, तो इसलिए पहले ऐसे राउंड करेंगे, उसके बाद हाथों से ऐसे शेप दे देंगे, चौकोर बना देंगे। तो जैसा आपको पसंद है आप बना सकते हैं। तो ऐसा बनाएंगे, थोड़ा लुक अलग आएगा। इसके बाद इस रोल को हम बटर पेपर के साथ ही एक प्लेट में डालेंगे और 10 मिनट के लिए फ्रीज़ में रख देंगे सेट होने के लिए, क्योंकि ये थोड़ा सा गीला है अभी, तो 10 मिनट फ्रीज़ में रखने के बाद ये थोड़ा सेट हो जाएगा। फिर आगे का प्रोसेस करेंगे।
इसके बाद मैंने एक दूसरा बटर पेपर लिया है, उसको भी हम घी से ग्रीस कर लेंगे। जो मैंने दूसरा पार्ट बनाया था वाइट वाला, देखिए इसको थोड़ा मैंने ज़्यादा पकाया था तो ये डो की तरह हो गया है, एकदम जैसे रोटी बनाने वाला डो होता है वैसा हो गया है। और बहुत ही अच्छा ये ठंडा भी हो गया है, हाथ में एकदम अच्छी तरह से हम इसको जैसे चाहे शेप दे सकते हैं। तो बटर पेपर के ऊपर हमें इसको रोल करना है, इसीलिए फ्रेंड्स इसको हमने थोड़ा ज़्यादा पकाया था। और एकदम ये स्मूथ है, बहुत ही अच्छा। तो हमें इसको रोल करके शेप देना है। तो बटर पेपर के बीचों बीच रखेंगे और हाथ से पहले इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। और हमें इसे लंबाई में रोल करना है फ्रेंड्स कि ज़्यादा वेस्ट ना निकले। और इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे और एक और बटर पेपर ऊपर से लगा के हमें इसको रोल करना है। तो मैंने पहले इसको फ्लैट कर लिया है और देखिए इस तरीके से एक और ऊपर से बटर पेपर लगाएंगे और रोटी बेलने वाला जो बेलन होता है उसका इस्तेमाल करते हुए हल्के हाथों से हम इसको रोल कर लेंगे। तो थोड़ा ऐसे लंबाई में ही रोल करना है इसको, राउंड शेप नहीं करना है, नहीं तो वेस्ट निकलता है। ऐसे लंबे में थोड़ा सा रोल करेंगे और ज़्यादा पतला या ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, जैसे रोटी से थोड़ा सा मोटा हमें इसको रोल करना है, जैसे हम काजू कतली के लिए करते हैं उससे थोड़ा पतला। तो इस तरीके से चेक कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स ये रोटी से थोड़ा सा ही मोटा है, ज़्यादा मोटा नहीं रखा मैंने। तो बस ये हो गया है। तो बटर पेपर को निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये रोल हुआ है, बिल्कुल भी साइड से फटवट नहीं रहा है। और ये जो हमने स्टफिंग वाला रोल फ्रिज में रखा था उसको निकाल के हम ये रखेंगे किनारे। मैंने थोड़ा जल्दी ही निकाल लिया है, अभी ये सेट नहीं हुआ है, पाँच मिनट में ही निकाल लिया है। और साइड्स को ऐसे कट करके हटा देंगे और इसको हम अलग से खा लेंगे। और अब सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आता है इसको रोल करने का। तो बहुत ही सावधानी से बहुत अच्छे से हम इसको रोल करेंगे, एकदम टाइट सा। तो देखिए इसका शेप भी नहीं बिगड़ना चाहिए। और साइड से इस तरीके से बटर पेपर के साथ ही उठा के हम इसको एकदम अच्छे से टाइट सा रोल करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स मिठाई ऐसा चीज़ है कि सिर्फ स्वाद में नहीं देखने में भी अच्छा होना चाहिए, तभी अच्छा लगता है। और फेस्टिवल में तो ख़ास तौर से देखने में अच्छा मिठाई बनाना चाहिए, तभी अच्छा लगता है। तो इस तरीके से हम बटर पेपर को मोड़ते जाएंगे और टाइट सा रोल करते जाएंगे। इस बात का ध्यान देना है, अगर आप लूज़ रोल करेंगे तो फिर अंदर से जब काटेंगे मिठाई को तो शेप सही नहीं आएगा। तो इस तरीके से दबाते हुए बहुत अच्छे से पूरा रोल कर लें। तो पूरा जब रोल हो जाए तो इसको थोड़ा सा हम से शेप दे देंगे, चौकोर शेप आ जाए। देखिए इस तरीके से दबाते हुए चारों तरफ से। और अब ये अच्छे से रोल हो चुका है। तो अब इसको हम रखेंगे फ्रिज में दो घंटे के लिए, जिससे कि अच्छे से ये सेट हो जाए। उसके बाद मैं निकाल के दिखाऊंगी आपको।
दो घंटे हो चुके हैं और रोल को हम फ्रिज से बाहर निकाल लेंगे। दो घंटे में अच्छी तरह से ये सेट हो चुका है। तो इसका बटर पेपर हम निकाल लेंगे। तो देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब ये अच्छे से सेट हो गया है। अगर आपको लगे कि ये चिपक रहा है, थोड़ा गीला है, तो थोड़ी देर और रख सकते हैं फ्रिज में। और भी लुक बढ़ाने के लिए मैं इसमें लगा रही हूँ सिल्वर वर्क। अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो इसके बिना भी आप बना सकते हैं। ये लगाने से थोड़ा इसका लुक बढ़ जाता है, एकदम मार्केट वाला मिठाई बन जाता है। और अब नाइफ से इसको हम पतला पतला पीस कट कर लेंगे। पहले साइड को काट के अलग कर लेते हैं और इसके बाद हम एक बराबर पीस में कट कर लेंगे। तो देखिए कितना इजीली कट रहा है, बहुत अच्छे से ये सेट हुआ है फ्रेंड्स। तो लग रहा है ना एकदम मार्केट वाला मिठाई, और बहुत आसान है, आपने तो देखा ही वीडियो में। बहुत ही यम्मी, एकदम स्मूथ टेक्सचर, और इसका टेक्सचर देखिए अंदर से, वाह कितना सुंदर लुक आया है। और साथ ही साथ ये सॉफ्ट भी है, बहुत ज़्यादा मुंह में एकदम घुल जाने वाला। तो फ्रेंड्स फेस्टिवल में एक बार इस मिठाई को बनाना तो बिल्कुल बनता है। तो रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, फेस्टिवल अच्छे से एंजॉय करें। तो आपको और आपके परिवार को हैप्पी दिवाली।